आज का हमारा जो टॉपिक है वो है ionizationenergy, ठीक है, इसको हम डिस्कस करेंगे। और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से अगर देखें तो ये इंपॉर्टेंट है। तो एग्ज़ाम में अगर इससे रिलेवेंट कोई क्वेश्चन आता है तो आपने उसको कैसे अटैम्प्ट करना है, तो उसके यहाँ पे नोट्स बने हुए हैं, ठीक है, आप यहाँ से हेल्प ले सकते हो। और फर्दर अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती देन वो आप कमेंट्स में पूछ सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं ionizationenergy क्या होती है, ठीक है। अ, अगर इसके नेम को देखें ionizationenergy, ठीक है, आयोनाइजेशन, ठीक है, ये क्या चीज़ है कि वो वाली एनर्जी जो किसी चीज़ को जो है वो आयोनाइज करने की सलाहियत रखती हो, ठीक है। अब आयोनाइज, आयोनाइज क्या है, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर सिंपल बात करें कि अगर कोई एलिमेंट है, ठीक है, उसको उसके आयंस में तब्दील कर देना, ठीक है। कैसे वो आयंस में कब तब्दील होगा वो एलिमेंट, ठीक है, वो ऐसे होगा कि जब उसमें से इलेक्ट्रॉन्स या तो निकल जाएंगे या उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो जो है वो एडअप हो जाएंगे, ठीक है। तो दोनों ही फॉर्म में जो है वो एलिमेंट अपनी नॉर्मल स्टेट से जो है वो आयंस की फॉर्म में जो है वो चला जाएगा, ठीक है। तो वो होगा किसके ज़रिए, एनर्जी के ज़रिए, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स को या एनर्जी मिलेगी, ठीक है, या एनर्जी जो है वो उसमें से रिमूव होगी, अ, जो एलिमेंट है, ठीक है। तो तब जो है वो क्या होगा कि जी वो अपने आयन, वो जो एलिमेंट है वो अपने आयंस के अंदर कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो अब ionizationenergy है, यानी कि वो वाली एनर्जी जो कि आयनाइजेशन की सलाहियत रखती है, ठीक है, किसी भी चीज़ को यानी कि एलिमेंट है उसको आयनाइज कर सकती है, उसको उसके आयंस में कन्वर्ट कर सकती है, ठीक है। तो ये था इसका मीनिंग। अभी इसकी डेफिनेशन देखते हैं तो मज़ीद क्लियर होगा। कहते हैं जी ionizationenergy क्या होती है, the amount of energy required to remove the most loosely bound electron from the valence shell of an isolated gaseous atom, ठीक है। कहते हैं एनर्जी की वो वाली अमाउंट जो किस लिए चाहिए होती है, मोस्ट लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन जो कि वैलेंस शेल में मौजूद होता है, ठीक है, उसको रिमूव करवाने के लिए, किस में से, isolated gaseous atom. Isolate gaseous atom का तो हमें पता है कि जी कोई भी ऐसा एटम जो कि गैस हो, ठीक है। आइसोलेटेड क्या होगा कि वो अपनी नॉर्मल स्टेट में हो, किसी दूसरी चीज़ के साथ वो रिएक्शन में मौजूद ना हो, ठीक है, वो सिंपल अपनी नॉर्मल स्टेट में पड़ा हुआ हो, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं जी आइसोलेटेड गैशियस एटम, ठीक है। मोस्ट लूजली बाउंड कैसे हुआ कि देखिए जो वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको निकालना ज़्यादा इजी है, कम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है बनिस्बत उन इलेक्ट्रॉन्स के जो कि न्यूक्लियस के बिल्कुल करीब तरीन शेल के अंदर जो है वो पड़े होते हैं, ठीक है। उनको निकालने के लिए ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। क्यों रिक्वायर्ड होती है? क्योंकि न्यूक्लियस जो है वो पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव होते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो वो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है न्यूक्लियस की और जो इलेक्ट्रॉन्स के दरमियान, ठीक है, तो वो जो करीब वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं वहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना तकरीबन नामुमकिन होता है, ठीक है। उसके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी जो है वो अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। जबकि क्या है कि अगर आपने वैलेंस शेल में से कोई इलेक्ट्रॉन रिमूव करवाना है, ठीक है, तो उसको निकालना जो है वो ईजी होता है, वहाँ पे कम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। तो ionizationenergy क्या है? वो वाली अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि किसी नॉर्मल एलिमेंट को, आइसोलेटेड एटम को जो है वो उसके आयंस में कन्वर्ट कर देती है। कैसे? वो क्या करती है अमाउंट ऑफ एनर्जी कि वो जो उसका कोई एटम है, ठीक है, उसके लास्ट वाले शेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको वहाँ से रिमूव करवा देती है, ठीक है। तो ionizationenergy क्या होगी कि वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाने के लिए किसी भी गैशियस एटम में से रिक्वायर्ड होती है, ठीक है, चाहिए होती है, तो उस एनर्जी को कहते हैं हम कि वो क्या है, वो ionizationenergy है, ठीक है। अब जितने वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे, ठीक है, उस हिसाब से जो है वो ionizationenergy भी बढ़ती जाती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर एक जो है वो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाना है तो उसके लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड होगी उसको हम कह देंगे कि वो फर्स्ट ionizationenergy है, ठीक है। अगर हमने वैलेंस शेल में से दो इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करवाना है तो उसको हम कह देंगे जी कि फर्स्ट ionizationenergy एक इलेक्ट्रॉन के लिए, और फिर हम कह देंगे जी सेकंड ionizationenergy दूसरे इलेक्ट्रॉन के लिए। इसी तरह से अगर कंटिन्यूसली ऐसी ही है कि अगर तीन इलेक्ट्रॉन रिमूव करवाने होंगे तो फिर हम कहेंगे जी थर्ड ionizationenergy, ठीक है। तो बहुत से एलिमेंट ऐसे हैं जिनकी फर्स्ट ionizationenergy भी होती है, सेकंड भी होती है, थर्ड भी होती है, फोर्थ भी होती है, तो इस तरह से इंक्रीज करती है, ठीक है। तो फर्स्ट ionizationenergy क्या होती है कि इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। कहते हैं if there is only one electron in valence shell, अगर वैलेंस शेल के अंदर सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन हो, the energy required to remove it will be called first ionization energy. तो उस एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें चाहिए होगी, रिक्वायर्ड होगी, उस एनर्जी को हम कहेंगे वो क्या है, वो फर्स्ट ionizationenergy है, क्योंकि अभी सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन जो है वो उसमें से निकलवाया गया है, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं कि वो फर्स्ट ionizationenergy है। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो कहते हैं first ionization energy of sodium atom is, sodium atom की जो फर्स्ट ionizationenergy है, यानी कि उसके वैलेंस शेल में जो एक इलेक्ट्रॉन है उसको रिमूव करने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो कितनी है, प्लस 496 किलो जूल पर मोल एनर्जी जो है वो, ये इतनी अमाउंट जो है वो रिक्वायर्ड है एनर्जी की, जो क्या कहलाएगी उसकी फर्स्ट ionizationenergy, ठीक है।
इक्वेशन देखें हम लोग, तो इक्वेशन कैसे होता है जी, देखें अब सोडियम हमारे पास जो है बिल्कुल आइसोलेटेड फॉर्म में मौजूद है, ठीक है, नॉर्मल स्टेट में किसी के साथ रिएक्शन में नहीं है, ठीक है। अब हमने क्या किया जी, इसको एनर्जी प्रोवाइड की जिसकी अमाउंट थी जी प्लस 496 किलो जूल पर मोल। जब इतनी एनर्जी सोडियम को मिली तो ये क्या हुआ जी कि इसमें से इलेक्ट्रॉन्स जो लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन था, वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ था, एक इलेक्ट्रॉन मौजूद था, वो इसमें से रिमूव हो गया, ठीक है। और पीछे क्या रह गया, वो जो नॉर्मल सोडियम था उसके ऊपर चार्ज आ गया जो किसमें कन्वर्ट हो गया, क्या चार्ज है उसके ऊपर, पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है। तो जब भी किसी एलिमेंट में से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है जो कि डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन को शो करता है, ठीक है। और जब भी किसी एलिमेंट में इलेक्ट्रॉन्स ऐड होते हैं तो उसके ऊपर जो है वो नेगेटिव चार्ज आ जाता है, इट मीन्स कि उसने उसके अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉन्स ऐड अप हुए हैं, ठीक है। लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं तो उस एलिमेंट के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, जैसे अभी सोडियम के केस में हुआ, ठीक है। सोडियम है आइसोलेटेड फॉर्म में है, फिर आगे जब हम इसको एनर्जी देते हैं, अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि डेल्टा एच है, ठीक है, तो उसके बाद क्या इक्वेशन बनती है, N A positive plus E negative. E जो है वो इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरह से एक इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ionizationenergy जो होती है एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, तो वो इस तरह से है जी सोडियम एलिमेंट के, ठीक है। तो ये थी कि किस तरीके से जी फर्स्ट ionizationenergy जो है वो होती है, ठीक है, कैसे आइसोलेटेड जो एटम है वो अपने आइंस में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो अभी हमने डिस्कस किया फर्स्ट ionizationenergy को, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे मोर देन वन ionizationenergy को। कहते हैं जी जो ग्रुप सेकंड है और थर्ड है, ठीक है, उसके elements have more than one electrons in their shells. जो देखिए पहला ग्रुप है उसके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। जो ग्रुप टू है उसके वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। जो ग्रुप थ्री है उसके जो एलिमेंट्स होते हैं उनके वैलेंस शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो थ्री होते हैं, ठीक है। तो कहते हैं ग्रुप टू और जो ग्रुप थ्री है वहाँ पे जो है वो एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Therefore they will have more than one ionization energy. तो क्या हुई थी बात कि अगर एक इलेक्ट्रॉन है उसको रिमूव करवाना है तो वो फर्स्ट ionizationenergy है, ठीक है। अगर दो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाना है तो वो सेकंड ionizationenergy है, और इसी तरह से अगर तीन इलेक्ट्रॉन्स है तो वो क्या होगी, वो थर्ड ionizationenergy होगी। तो इसी तरह से क्या होगा कि जिनके जो है वो दो रिमूव करवाने होंगे इलेक्ट्रॉन या थ्री इलेक्ट्रॉन रिमूव होंगे तो ionizationenergy भी वैसे ही काउंट होगी, ठीक है। अब हम इसका देखते हैं कि जो ionizationenergy की हमारी ये प्रॉपर्टी है एलिमेंट की, ठीक है, periodic table में इसका जो है वो क्या ट्रेंड है। सबसे पहले हम ट्रेंड देखेंगे पीरियड के अंदर, ट्रेंड इन अ पीरियड, ठीक है। कहते हैं from left to right in a period, क्योंकि हम कंसिडर पीरियड को कहाँ से कहाँ तक करते हैं जी, लेफ्ट से राइट, जो कि सेवन पीरियड हमारे पास मौजूद है, ठीक है। कहते हैं पीरियड के अंदर क्या होता है, value of ionization energy increases. Period में अगर हम लेफ्ट से राइट साइड पे जाएं, इस पूरे पीरियड को अगर हम चेक करें तो कहते हैं आयनाइजेशन की वैल्यू जो है, ionizationenergy की वैल्यू वो इंक्रीज करती है, ठीक है।
ऐसा क्यों होता है उसकी रीज़न भी अभी हम देखेंगे, ठीक है। बस ये याद रखना है आपने कि पीरियड के अंदर ionizationenergy इंक्रीज करती है, ठीक है। फिर कहते हैं जी elements on left side have low ionizationenergy. Periodic table में या Periods के अंदर जो एलिमेंट लेफ्ट साइड पे हैं उनकी ionizationenergy कम होती है। Elements on right side have high ionization energy, और वो वाले एलिमेंट्स पीरियड में जो कि राइट साइड पे होते हैं उनकी ionizationenergy जो है वो हाई होती है, ठीक है। अगर हम 1 से लेकर 7 तक Periods को देखें, ठीक है, तो लेफ्ट साइड के जो पीरियड है यहाँ पे जो है ionizationenergy कम होती है, ठीक है, और जो राइट साइड पे आ रहे हैं वहाँ पे जो है वो राइट साइड में जो एलिमेंट आ रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे जो है वो ionizationenergy जो है वो हाई होती है, ठीक है। अब हम इसके रीज़न देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है। सबसे पहली जो रीज़न है वो ये है द साइज़ ऑफ एटम्स रिड्यूस, ठीक है, कि एटम का साइज़ रिड्यूस होता है। क्यों रिड्यूस होता है एटम का साइज़? कहते हैं valence electrons are held strongly by the electrostatic force of nucleus. हमने क्या बात की थी कि पीरियड के अंदर अगर हम, अ, एटॉमिक नंबर को देखें, लेट्स सी, अगर आप पीरियड में एटॉमिक नंबर को देखें, ठीक है, तो ये कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा होता है 1 बाय 1 करके, ठीक है, एक एक डिजिट के इजाफे से ये इंक्रीज हो रहा है। जैसे पहला एटॉमिक नंबर 1 है, सेकंड है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 6 7 8 9 10 11 12 13। तो पीरियड वाइज अगर हम इनको लेफ्ट टू राइट काउंट करें तो एटॉमिक नंबर जो है वो 1 बाय 1 इंक्रीज हो रहा है, कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। इससे क्या हो रहा है कि एटम का एटॉमिक नंबर तो बढ़ रहा है, उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स तो बढ़ रहे हैं, लेकिन क्या है कि उसमें जो है वो नंबर ऑफ शेल्स जो हैं वो नहीं बढ़ रहे, ठीक है। क्यों नहीं बढ़ रहे? क्योंकि वो एक एक इलेक्ट्रॉन का इजाफा होता जा रहा है, तो वो शेल्स की कैपेसिटी के हिसाब से जो है वो एटम का साइज़ बढ़ता है। अगर शेल नहीं बढ़ रहे, एक ही शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो अरेंज हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम आ रही है उनकी, ठीक है, तो इस वजह से फिर क्या होगा कि जो न्यूक्लियस की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जिसके अंदर प्रोटॉन जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ता है वैसे वैसे प्रोटॉन भी न्यूक्लियस में ऐड होते जाते हैं, तो वो न्यूक्लियस की जो कशिश है और जो इलेक्ट्रॉन्स की जो कशिश है, ठीक है, जैसे न्यूक्लियस की कशिश ज़्यादा होगी वो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ जो है वो ज़्यादा स्ट्रांगली जो है वो अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि हमने पहले भी पढ़ा था Atomic size का, जब हमने ट्रेंड देखा था, अ, periodicity देखी थी periodic table में, उसमें तो हमने ये कहा था कि पीरियड वाइज जो है वो Atomic size इंक्रीज नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि उसमें नंबर ऑफ शेल इंक्रीज नहीं करते, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीज होते हैं और जो न्यूक्लियस के ऊपर जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो भी इंक्रीज होता है। तो न्यूक्लियस की कशिश इतनी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है कि वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को, उन शेल्स को जो मौजूद है वो उसको ज़्यादा फोर्स से अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि एटम का साइज जो है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो ये वजह है कि जो पीरियड है वहाँ पे एटम का साइज जो है वो इंक्रीज नहीं करता।
और जब एटम का साइज़ इंक्रीज़ नहीं करेगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जा रहे हैं, इसी तरह से नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो है वो न्यूक्लियस में बढ़ते जा रहे हैं, तो पॉजिटिव चार्ज भी ज़्यादा होता जा रहा है, नेगेटिव चार्ज भी ज़्यादा होता जा रहा है। तो इस तरह से क्या होगा कि अपोजिटली चार्ज है, इनके दरमियान कशिश भी फिर उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, अट्रैक्शन भी, ठीक है। तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स को निकालना जो है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा जब न्यूक्लियस के और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके दरमियान में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, ठीक है। तो इसलिए इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो ज़्यादा अट्रैक्शन में है न्यूक्लियस के साथ, ठीक है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है। तो होता क्या है कि अमाउंट ऑफ एनर्जी भी अगर आपने उसमें से, उस एलिमेंट में से इलेक्ट्रॉन को निकलवाना है, रिमूव करना है, तो उसके लिए जो एनर्जी है वो भी ज़्यादा अमाउंट में चाहिए होगी, ठीक है। अभी हमने क्या पढ़ा है कि जो पीरियड वाइज अगर हम देखें तो वहाँ पे ionizationenergy जो है वो इंक्रीज़ करती है, क्योंकि वहाँ पे साइज़ ऑफ एटम नहीं बढ़ा होता, एटॉमिक नंबर तो बढ़ता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है न्यूक्लियस के ऊपर ज़्यादा होता है, इस वजह से ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए उस स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन में से इलेक्ट्रॉन को, उस स्ट्रॉन्ग, अ, जो अट्रैक्शन उसको तोड़ने के लिए, इलेक्ट्रॉन को उसमें से रिमूव करवाने के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल देखें तो उसमें है जी कि ionization energy for second period, ठीक है। तो आपने एग्जाम्पल में जी ये सेकंड पीरियड की एग्जाम्पल लिखनी है, वो हम देख लेते हैं। इस तरह से आप ये जो है वो एग्जाम्पल लिखोगे, ठीक है, कि सेकंड पीरियड के एलिमेंट के नेम और साथ में नीचे जो है वो उसके ionizationenergy, तो ये अगर आप बना दोगे, ये लिख दोगे तो ज़्यादा वैलिड हो जाएगा, ठीक है। और ये एरो साइन में लिखा हुआ जी कि ionizationenergy increasing in a period, ठीक है। अब अगर हम ionizationenergy का ट्रेंड ग्रुप में देखें तो क्या है, from top to bottom in a group, group को हम टॉप, टॉप से बॉटम जो है वो, अ, कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या ट्रेंड है, कहते हैं ionizationenergy of elements decreases from top to bottom. Period में तो इंक्रीज करती है left to right, but top to bottom group के अंदर ionizationenergy है वो डिक्रीज करती है। क्यों करती है उसकी रीज़न देख लेते हैं। कहते हैं ग्रुप के अंदर क्या होता है कि डाउन द ग्रुप जैसे जैसे आप टॉप से बॉटम की तरफ जाते हो, more and more shells lie between valence shell and nucleus of atom, ठीक है। कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा जो शेल्स हैं वो न्यूक्लियस के दरमियान आ जाते हैं और किसके दरमियान आते हैं, जो सबसे लास्ट वाला शेल होता है, outer most shell, valence shell, उसके दरमियान में नंबर ऑफ शेल्स जो है वो इंक्रीज़ होते जाते हैं। कैसे होते हैं कि देखिए जब हम ग्रुप को देखते हैं तो वहाँ पे एटॉमिक नंबर इंक्रीज़ हो रहा होता है, बट क्या होता है इरेगुलर वे से जो है वो इंक्रीज़ हो रहा होता है, ठीक है। तो इस वजह से जैसे जितना ज़्यादा एटॉमिक नंबर एकदम से इंक्रीज़ होता है उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीज़ होते हैं और उतने ही फिर नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज़ होते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि ज़्यादा शेल्स जो हैं वो न्यूक्लियस के दरमियान में आते हैं और जो वैलेंस शेल है उसके दरमियान में, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है जी, कहते हैं जी it Reduces electrostatic force felt by electrons present in valence shell, outermost, uh, shell, ठीक है। अब कहते हैं जी कि ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो जो अट्रैक्शन की है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स के दरमियान में, वैलेंस शेल के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसके दरमियान में उसको कम कर देते हैं। यहाँ पे बात आ जाएगी Shielding effect की, ठीक है, कि ज़्यादा शेल्स आ गए हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हो गए हैं, तो वो शील्ड कर देते हैं आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स को कि वहाँ तक फिर जो है वो न्यूक्लियस का जो अट्रैक्शन का अट्रैक्शन है, न्यूक्लियस की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो जो है वो उसका असर कम हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ से फिर इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करना ज़्यादा इजी होता है। कम अमाउंट ऑफ एनर्जी भी अगर आप दोगे तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ज़्यादा स्ट्रांगली बाउंड नहीं हुए होते, ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्ट नहीं होते न्यूक्लियस से, तो वो रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। फिर कहते हैं valence shell electrons can be taken away easily. तो जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ी कम फील होगी लास्ट पर, क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बीच में आ गए हैं आखिरी शेल के और न्यूक्लियस के दरमियान में, तो इस वजह से वो जो न्यूक्लियस की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी कम फील होगी और इसलिए स्मॉल मतलब थोड़ी सी जो है वो आया, एनर्जी जो है वो चाहिए होगी इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाने के लिए, ठीक है। तो देखें जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्गली इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के साथ बाउंड होगी उतनी ही ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी उस एलिमेंट को आयनाइज करने के लिए, उसके आयंस में चेंज करने के लिए, उसमें से इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करवाने के लिए, ठीक है। तो पीरियड में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो स्ट्रॉन्गली अट्रैक्ट होते हैं न्यूक्लियस के साथ, तो वहाँ पे Ionization Energy इंक्रीज करती है वन बाय वन, ठीक है। लेकिन जो ग्रुप है वहाँ पे आयनाइजेशन जो एनर्जी है वो कम चाहिए होती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मतलब नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज करते हैं, एटम का साइज इंक्रीज कर रहा होता है, तो ईजिली जो है वो ईजी होता है कि लास्ट वाले शेल से इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करवा लिया जाए, ठीक है। एग्जाम्पल देखें तो कहते हैं ionization energy for first group elements. First group of element जो है वो उनकी अगर हम Ionization Energy देखें, ये हमारे पास फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट लिखे हुए हैं, ठीक है, और साथ साथ उनकी Ionization Energy भी लिखी हुई है, ठीक है। लिथियम की Ionization Energy जो है वो सबसे ज़्यादा है, फिर सोडियम है, ठीक है, उसकी उससे कम है, पोटेशियम की सोडियम से कम है, रुबिडियम की जो है वो पोटेशियम से कम है और सीजियम की रुबिडियम से कम है, ठीक है। तो ये क्या होगा जी कि जो ग्रुप वाइज अगर हम डिस्कस करें तो Ionization Energy डिक्रीज होती है, क्यों होती है वो हमने रीजंस देखी है, ठीक है, और जो पीरियड में है वो Ionization Energy बढ़ती है।